Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. तो देखिए, उत्तराखंड करंट अफेयर्स काफ़ी लॉन्ग टाइम से मैं आपको नहीं दे पाया था दिसंबर और जनवरी का, क्योंकि थोड़ा बिजी शेड्यूल हो गया था मेरा बीच में। तो आज देखेंगे इसमें दिसंबर और जनवरी के महत्वपूर्ण उत्तराखंड करंट अफेयर्स, जो कि आगामी परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, लाइक Ukpsc हो या आपके अन्य एग्जाम, जैसे अभी आबकारी और प्रवर्तन सिपाही का आपका फिजिकल होना है, उसके साथ साथ अभी उत्तराखंड कोऑपरेटिव बैंक में भी उत्तरा जो सामान्य अध्ययन का पोर्शन है वहाँ पे कुछ क्वेश्चन उत्तराखंड से भी पूछ लिए जाते हैं। मे भी वहाँ पे करंट अफेयर का ज़्यादा पूछ लिया जाए, तो आपको करंट अफेयर के ये टॉपिक्स देखने काफ़ी ज़रूरी हैं। तो देखेंगे यहाँ पे उत्तराखंड करंट अफेयर्स जो कि महत्वपूर्ण मैंने यहाँ पे सेलेक्टेड यहाँ पे करंट अफेयर्स हैं, काफ़ी ज़्यादा हो जाता है, लेकिन मैं महत्वपूर्ण बिंदुओं को ही आपके सामने प्रेजेंट करता हूँ। तो सबसे पहला है, देखेंगे इसमें, हाल में ही राज्य के किस एयरपोर्ट का नाम पूर्व प्रधानमंत्री अटल जी के नाम पर रखा गया? तो देखिए, उत्तराखंड का जो जॉली ग्रांट एयरपोर्ट है, इसका नाम पूर्व प्रधानमंत्री अटल जी के नाम पर रखा गया है। हाल में ही किस व्यक्ति को टॉयलेट मैन के नाम से नवाजा गया? तो थोड़ा इंटरेस्टिंग है ये टॉयलेट मैन वाला कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो इसका आंसर है रमेश भटेजा। यहाँ पे आप देख सकते हैं इमेज में। तो देखिए, रमेश भटेजा ने शौचालय के प्रति लोगों में जागरूकता को काफ़ी इम्प्रूव किया। देखिए, उनका एक इंटरेस्टिंग शौक है, वो जितने भी जागरूकता संबंधी जो भी आर्टिकल आते हैं न्यूज़पेपर या पत्रिकाओं में, उन्होंने ऐसे लगभग एक हज़ार आर्टिकलों को काट कर अपने पास रखा। मतलब जो कतरन होती है पत्रिकाओं की, वो अपने पास रखा है उन्होंने ऐसी खबरों को, ठीक है। और इसके लिए उनका नाम Limca book Limca book of जो रिकॉर्ड होती है वहाँ पर भी भेजा गया, और इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड के लिए भी दर्ज हो गया वहाँ पे, लेकिन लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड के लिए भेजा गया, अभी तक वहाँ से इनको मान्यता नहीं दी गई है, ठीक है। और इसलिए फेमस हो गए टॉयलेट मैन के नाम से। और इनके देखिए, इनके इस कार्य को देखते हुए केंद्रीय लघु एवं मध्यम उद्योग मंत्रालय है जो उत्तरा भारत सरकार का, वहाँ से इनको स्वच्छ श्री अवार्ड से सम्मानित किया गया, ठीक है। तो क्वेश्चन बन सकता है कि उत्तराखंड के किस व्यक्ति को हाल में ही स्वच्छ श्री अवार्ड दिया गया केंद्र सरकार के द्वारा, ठीक है। तो केंद्रीय लघु एवं मध्यम उद्योग मंत्रालय, इन्होंने दिया स्वच्छ श्री अवार्ड रमेश भटेजा को। नेक्स्ट देखिए, नवंबर 2018 में एनआईएम ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो एनआईएम मतलब नेहरू पर्वतारोहण संस्थान, नेहरू इंस्टीट्यूट ऑफ माउंटेनियरिंग। तो देखिए, इसकी स्थापना हुई थी 14 नवंबर 1965 को, और 2018 में 14 नवंबर को इसने अपना चौवनवां यहाँ पे स्थापना दिवस मनाया। उत्तराखंड उदय सम्मान समारोह कहाँ पर आयोजित किया गया? तो उत्तराखंड सम्मान समारोह ये देहरादून में आयोजित हुआ 9 नवंबर 2018 को। 9 नवंबर मतलब जो हमारे राज्य का 19वां स्थापना दिवस था इस बार, ठीक है, तो 19वें स्थापना दिवस के उपलक्ष्य में उत्तराखंड उदय उत्तराखंड उदय सम्मान समारोह देहरादून में आयोजित किया गया। 18 जनवरी 2018 को राज्य की महान विभूति जिनका निधन हो गया, तो ये हैं देखिए वृक्ष मानव के नाम से फेमस पर्सनैलिटी विश्वेश्वर दत्त सकलानी जी। तो 2018 में इनका निधन हो गया अट्ठानवे वर्ष की उम्र में। देखिए जाने जाते हैं आजीवन इन्होंने काफ़ी वृक्षों का वृक्षारोपण किया और इन्हें काफ़ी पुरस्कारों से भी सम्मानित किया, जिसमें उल्लेखनीय है 1986 में इन्हें वृक्ष मित्र पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। ठीक है, 1986 में ही गौरा देवी को भी वृक्ष मित्र सम्मान मिला था और इन्हें भी 86 में ही वृक्ष मित्र सम्मान से सम्मानित किया गया। हाल में ही किसे कॉप उत्तराखंड कोऑपरेटिव डेयरी फेडरेशन का अध्यक्ष चुना गया है? तो देखिए उत्तराखंड कोऑपरेटिव डेयरी फेडरेशन इसके अध्यक्ष चुनी गई है रेखा देवी। मुख्यमंत्री द्वारा राज्य के किस स्थान पर पहला कोस्ट गार्ड रीजनल सेंटर खोलने की घोषणा हुई है? तो देखिए मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र रावत ने घोषणा की है इसकी, जो कोस्ट गार्ड मतलब भारतीय तटरक्षक बल होता है, ठीक है, उसका जो क्षेत्रीय कार्यालय है जल्द ही वो डोईवाला में खोला जाएगा। हाल में ही किसे एफआरआई का नया डायरेक्टर बनाया गया है? तो FRI forest research institute Dehradun, इसके नए डायरेक्टर बने हैं अरुण सिंह रावत, जिनका संबंध है, इनका मूल स्थान है, जन्म स्थान है पौड़ी गढ़वाल। इसी के साथ साथ देखिए अभी राज्य सरकार के द्वारा महत्वपूर्ण कुछ पदों को चेंज किया गया, जिसमें कुमाऊं मंडल विकास निगम के नए अध्यक्ष चुने गए हैं केदार जोशी और गढ़वाल मंडल विकास निगम के नए अध्यक्ष चुने गए हैं महावीर रांगड़। ठीक है, ध्यान रखेंगे महावीर रांगड़। अगला देखिए देश के टॉप टेन पुलिस स्टेशन में चयनित राज्य का पुलिस स्टेशन कौन सा है? तो देखिए एक सर्वेक्षण हुआ जहाँ पे उतना मतलब भारत देश के टॉप टेन पुलिस स्टेशन कार्य के आधार पे और अपनी प्रतिबद्धता को लेकर ये सर्वे था, कितने डेडिकेटेड हैं। और इस टॉप टेन पुलिस स्टेशन में उत्तराखंड राज्य का भी एक पुलिस स्टेशन शामिल है, मुंशियारी पुलिस स्टेशन। ठीक है, तो मुंशियारी में देखिए जो पुलिस स्टेशन है अपने कार्यों को लेकर और जितने भी उसकी प्रतिबद्धता है पब्लिक को, जैसे कि उत्तराखंड पुलिस का लोगो है और मोटो है मित्रता सेवा सुरक्षा। ठीक है, तो इस मानक पर खरी उतरी मुंशियारी पुलिस स्टेशन की टीम और उन्हें टॉप टेन पुलिस स्टेशन में जगह दी गई। Munsiyari is a place in Pithoragarh district. Mussoorie में विंटर लाइन कार्निवल आयोजित किया गया। तो देखिए मसूरी में विंटर लाइन जो कार्निवाल है ये काफ़ी फेमस है। ठीक है, तो 25 दिसंबर से 23 दिसंबर 2018 को ये विंटर लाइन कार्निवल मसूरी में आयोजित किया गया। तो देखिए विंटर लाइन काफ़ी बार ये क्वेश्चन पूछा भी गया उत्तराखंड के अन्य एग्जाम में। विंटर लाइन एक नेचुरल इंसिडेंट होता है गाइज, हाँ ठीक है, जिसमें क्या होता है कि सूर्यास्त के समय पूरे आसमान में एक लंबी लाइन दिखाई देती है, जिससे सूर्यास्त जो सनसेट होता है वो बड़ा ही मतलब मनमोहक लगता है, ठीक है। मसूरी के अलावा ये घटना केवल स्विट्जरलैंड में होती है, तो इसलिए काफ़ी पर्यटक भारत के मसूरी आते हैं इस घटना को देखने, विंटर लाइन को, ठीक है। और इसी की तर्ज पे मसूरी में क्या हुआ है कि विंटर लाइन कार्निवाल आयोजित किया जाता है, 25 से 30 दिसंबर 2018 को इस वर्ष ये आयोजित हुआ। हाल में ही राज्य महिला आयोग की नई अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो देखिए विजया बड़थ्वाल जी को राज्य महिला आयोग की नई अध्यक्ष बनाया गया है। राज्य में किस पार्क के अंतर्गत क्रॉल निर्मित किया जा रहा है? तो देखिए क्रॉल क्या है सबसे पहले समझना होगा आपको, ठीक है। तो देखिए जंगली हाथियों के लिए, जो जंगली हाथी होते हैं उनको कंट्रोल करने के लिए ये बनाया जाता है क्रॉल, ठीक है। तो लकड़ी से बना एक विशेष प्रकार का ये बाड़ा होता है, केज होता है, मतलब पिंजरा होता है, मतलब चारों तरफ से लकड़ी से क्या होगा पूरा बंद किया होगा। और इसमें जो हाथी, आपने देखा होगा कई बार हाथियों के हमले हो जाते हैं खेतों पे उत्तराखंड में या सड़क पे आ जाते हैं हाथी, तो ऐसे उचक्के हाथी या बिगड़े हुए हाथियों को इस क्रॉल के अंदर रखा जाएगा, ठीक है। लकड़ियों का चारों तरफ से मजबूत बाड़ा बनाया जाएगा जिसमें ऐसे हाथियों को रखा जाएगा और स्पेशल महावत आएंगे जो इन हाथियों को ट्रेन करेंगे, मतलब ट्रेनिंग देंगे। उसके बाद जैसे ये हाथी तौर तरीके सीख जाएगा तो फिर इनके इनको खुले वन में छोड़ दिया जाएगा, ठीक है। तो ऐसा जो पहला क्रॉल बनेगा उत्तराखंड राज्य के, ये राजाजी टाइगर रिजर्व में बनेगा, ठीक है। तो राजाजी टाइगर रिजर्व ये उत्तराखंड का पहला क्रॉल यहाँ पे निर्मित होने वाला है। अगला देखिए राज्य के किस स्थान को पर्यटन विभाग ने अधिग्रहित किया है? तो लंदन फोर्ट, ध्यान रखेंगे लंदन फोर्ट जिसकी लोकेशन है पिथौरागढ़ जनपद के बीचों बीच, तो इसको पर्यटन विभाग ने इसका अधिग्रहण किया है, मान्यता दे दी है क्योंकि खोल दिया गया है इसको पर्यटन के लिए, ठीक है। और लंदन फोर्ट की मैं बात करूं, इसकी स्थापना हुई थी सत्रह सौ इक्यानवे में, इसकी स्थापना की गोरखाओं ने। प्रारंभ में इसका नाम था बाउल की गढ़, उसके बाद जब 1815 में ब्रिटिश कमिश्नरी आई उसके बाद इसका नाम हो गया लंदन फोर्ट, और हाल में ही लोग प्रयासरत हैं कि इसका नाम रखा जाए सौरगढ़, ठीक है। सौरगढ़ इसलिए क्योंकि ये सौर घाटी में स्थित है, पिथौरागढ़ का अन्य नाम है ना सौर घाटी, तो इसलिए इसका नाम सौरगढ़ रखने की मांग है। अभी लंदन फोर्ट के नाम से ही मशहूर है। स्थापना वर्ष आप अवश्य याद रखें सत्रह सौ इक्यानवे, और मूल नाम था इसका बाउल की गढ़। दून विश्वविद्यालय के वर्तमान कुलपति कौन है? तो देखिए दून विश्वविद्यालय के वर्तमान कुलपति हैं सी एस नौटियाल।
राज्य में अटल आयुष्मान योजना का शुभारंभ कब हुआ? देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण ये पॉइंट है अटल आयुष्मान योजना, ठीक है। और इससे काफ़ी क्वेश्चन अभी बनेंगे बड़े एग्जाम्स में भी। मैं बात करूँ जो यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं जो लोग, उनको मैं स्पेशली यहाँ पे बताना चाहूँगा कि आप लोग अटल आयुष्मान योजना से जुड़े हुए एक एक पॉइंट्स को अच्छे से याद रखिए, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनने वाले हैं आपके अन्य एग्जाम्स में भी, रेलवे हो, एसएससी हो, यूपीएससी हो और स्टेट के स्टेट लेवल के कोई भी एग्ज़ाम हो। तो राज्य उत्तराखंड राज्य में इस योजना का शुभारंभ हुआ 25 दिसंबर 2018 से और इसमें उत्तराखंड राज्य के 23 लाख परिवार लाभान्वित होंगे, ठीक है। और इस योजना का प्रमुख आकर्षण बताता हूँ मैं आपको कि इस योजना के तहत 5 लाख का प्रतिवर्ष प्रति परिवार क्या मिलेगा, निःशुल्क स्वास्थ्य सुविधा मिलेगी, ठीक है। तो कहने का मतलब पाँच लाख का एक हिसाब से आपको मेडिकल कवर मिल रहा है। काफ़ी बड़ी ये योजना है, काफ़ी विश्व बैंक ने और अभी बड़े बड़ी जो संस्थाएं हैं बाहर देशों की, उन्होंने भी भारत के भारत के अन्य जगहों पे भी शुरू हुई है। तो इस अटल आयुष्मान योजना को काफ़ी सराहा है उन्होंने, ठीक है। काफ़ी बढ़िया और काफ़ी वित्तीय बोझ भी बढ़ेगा गवर्नमेंट पे इस योजना से, ठीक है। तो आपको याद रखना, देखिए इसका मेन पॉइंट मैं आपको बता देता हूँ। अटल आयुष्मान योजना के अंतर्गत किसने कितने का मेडिकल कवर है, पाँच लाख प्रति परिवार, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और कितने लाख परिवारों को इसका लाभ हुआ उत्तराखंड में, तेईस लाख परिवारों को। कब से शुरू हुई, पच्चीस दिसंबर 2018 से। क्यों? क्योंकि पच्चीस दिसंबर आपको पता होगा हमारे एक भूतपूर्व जो दिवंगत प्रधानमंत्री हैं अटल बिहारी वाजपेयी, उनका जन्मदिन है। हाल में ही राज्य के कितने व्यक्तियों को पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो देखिए पद्म पुरस्कारों से राज्य के तीन व्यक्ति इस बार सम्मानित हुए, जिसका मैं वीडियो आपको पहले दे चुका था। ये तीन व्यक्ति हैं, पहले हैं बछेंद्री पाल, ठीक है, ध्यान रखेंगे, बछेंद्री पाल को पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है। दूसरे हैं प्रीतम भरतवाण जी, जिन्हें जागर सम्राट के नाम से जाना जाता है, इन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया है कला व संस्कृति के क्षेत्र में। बछेंद्री पाल को साहसिक खेलों के क्षेत्र में मिला है ये। और तीसरे व्यक्ति हैं अनूप शाह, अनूप शाह को कला व संस्कृति के क्षेत्र में ये पुरस्कार मिला है पद्मश्री, और इनका मूल पेशा है फोटोग्राफी का। राष्ट्रीय पुरातत्व विभाग दिल्ली में राज्य के किन दो विभूतियों के स्मारक संरक्षित किए गए हैं? तो देखिए जो राष्ट्रीय पुरातत्व विभाग है हमारे देश का नई दिल्ली में, यहाँ पर उत्तराखंड के दो विभूति के स्मारक संरक्षित किए गए हैं। और ये दो विभूतियाँ हैं, एक तो है तीलू रौतेली और दूसरे हैं माधो सिंह भंडारी, ठीक है। दोनों साहसिक और वीर योद्धाओं थे अपने टाइम के, तो इसलिए काफ़ी चर्चित हैं ये। गढ़वाल में खासकर इनके पवाड़े आज भी काफ़ी मशहूर हैं और इनको काफ़ी अच्छा सम्मान दिया गया और इनके स्मारक संरक्षित हैं।
सर्वाधिक पलायन करने वाला राज्य का जनपद कौन सा है? तो देखिए अभी जो राज्य सरकार की सर्वेक्षण रिपोर्ट आई है उसके अनुसार यह बताया गया है कि पौड़ी गढ़वाल जो जनपद है यहाँ पलायन सबसे ज़्यादा होता है। पौड़ी गढ़वाल में देखिए दो सौ अट्ठानवे का काफ़ी ज़्यादा है। इस मामले में मैं बात करूँ दूसरे प्लेस में आता है अल्मोड़ा जनपद। सर्वाधिक पलायन करने वाला राज्य का जनपद है पौड़ी और दूसरा जनपद है अल्मोड़ा। ठीक है, तो देखिए गवर्नमेंट के कुछ ऐसे स्पेशल यहाँ पे आ, कोई प्लान नहीं है जिससे ये पलायन को रोका जा सके। काफ़ी यहाँ पे देखिए रोज़गार को बढ़ावा देना पड़ेगा गवर्नमेंट ने, साथ ही नए नए रोज़गार के जो अवसर हैं उनको ढूंढना पड़ेगा। इसमें हर बार फेल होती है, कोई भी गवर्नमेंट हो, वो कांग्रेस हो या बीजेपी गवर्नमेंट हो। तो इस वजह से कोई भी अपनी मातृभूमि को, अपने नेटिव प्लेस को, अपने स्वर्ग जैसे पहाड़ को छोड़कर नहीं जाना चाहता, ये सच्चाई है। लेकिन फिर भी पलायन का दंश उत्तराखंड राज्य को उठाना पड़ रहा है। इसका रीज़न है मेनली रोज़गार की कमी। इसके लिए अब देखो क्या होता है गाइज। नेक्स्ट देखिए मिस उत्तराखंड 2018 किसे चुना गया है? तो देखिए मिस उत्तराखंड 2018 चुनी गई है संस्कृति भट्ट। ठीक है, ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण पॉइंट है ये। अब देखिए गाइज इसके अलावा कुछ और महत्वपूर्ण पॉइंट हैं, जैसे वर्तमान में मैं बात करूं उत्तराखंड राज्य के डीजीपी कौन है, ठीक है, director general of police, police महानिदेशक, तो यह है अनिल कुमार रतूड़ी। ठीक है, ध्यान रखेंगे अनिल कुमार रतूड़ी जी हैं। और ऐसे ही अन्य कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट हैं। और साथ में देखिए जितने भी अभी जो वर्तमान में कौन किस पद में है, इन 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 तथ्यों को भी याद करना काफ़ी ज़रूरी है करंट अफेयर के सेशन में। तो जल्दी ही मैं आपको एक वीडियो प्रोवाइड करूंगा जहां पे हम पढ़ेंगे उत्तराखंड राज्य में वर्तमान में कौन क्या है, कौन पो, किस पोस्ट पे है, ठीक है, किस आयोग का अध्यक्ष कौन है, और काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा वो टॉपिक। और ये उत्तराखंड करंट अफेयर हमने यहाँ पे कवर कर दिए हैं दिसंबर और जनवरी माह के महत्वपूर्ण, फरवरी माह के करंट अफेयर्स आपको मिलेंगे अगले माह मार्च में। ठीक है, so guys thank you for watching, please do like and share. अपना ध्यान रखिए, अच्छे से स्टडी कीजिए और फिजिकल की तैयारी भी कीजिए। जिन लोगों का फिजिकल है भी आबकारी और प्रवर्तन सिपाही का, क्योंकि काफ़ी मेहनत करनी पड़ेगी आपको, और उसके बाद आपको लिखित परीक्षा की अच्छे से तैयारी यहाँ पे करवाई जाएगी। और जल्दी ही आपको मॉडल पेपर मिलने शुरू हो जाएंगे उत्तराखंड समूह के, तो वेट कीजिएगा और अच्छे से अपना ध्यान रखिएगा।